दोस्तों टू बी में इनपुट है तो भी आप नहीं ले पाएंगे। हाँ जी दोस्तों, आपने सही पढ़ा। इसका रीज़न यह है कि टू बी के अंदर जो इनपुट आता है वो सिस्टम कैलकुलेटेड होता है, ऑटो पॉपुलेटेड होता है। ऐसे में जो भी इनपुट आ रहा है उसके अंदर आपको खुद से ही आइडेंटिफाई करना होता है कि कौन सा करेक्ट इनपुट है और कौन सा इनकरेक्ट, मतलब कौन सा एलिजिबल इनपुट है और कौन सा इनएलिजिबल है। ये नहीं कि ये जो इनपुट आया, देख सकते हैं ये है ऑल अदर ITC, यही इनपुट आपके थ्री बी के अंदर उठ के जाता है और कोई रिवर्सल होता है तो वो रिवर्सल भी उठ के जाता है। और ये सेम इनपुट देख सकते हैं, ये जून मंथ का इनपुट है और ये सेम इनपुट थ्री बी के अंदर ऑटोमेटिक जाएगा और यहाँ पे सप्लायर क्या करेगा, अपनी G S T या थ्री बी के अंदर इस इनपुट को क्लेम कर लेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये टेबल फोर में उठ के चला जाता है इनपुट, सेम इनपुट, ये देख सकते हैं। अगर कोई रिवर्सल होता तो यहाँ आ जाता। अब ऐसे में ये जो इनपुट आया, इस इनपुट का रिकन्सिलेशन करना ज़रूरी है क्योंकि इसके अंदर ऐसे भी इनपुट हैं जो एलिजिबल है और इनएलिजिबल है। इसका आपको खुद से ही आइडेंटिफिकेशन करना होगा। इसके लिए गवर्नमेंट ने सर्कुलर भी इशू किया है। आप सर्कुलर नंबर 170 देख सकते हैं जो कि 6 जुलाई 2022 को इशू किया है, जहां पे गवर्नमेंट ने बोला है कि मैंडेटरी आपको करेक्ट या प्रॉपर इन्फॉर्मेशन भरना होगा फॉर्म GSTR3B के अंदर, ठीक है, input tax credit से रिलेटेड जो एलिजिबल है या इनएलिजिबल है। और यहाँ पे इसके आप पैरा नंबर फोर पे देख सकते हैं जो कि input tax credit के बारे में बोलता है कि कैसे आपको करेक्ट तरीके से अवेल करना है input tax credit या रिवर्सल करना है या इनएलिजिबल ITC को दिखाना है। तो यहाँ पे बोलते हैं कि GSTR3B के अंदर टेबल फोर ए में टू ए से उठ के इनपुट ऑटोमेटिक आता है, ठीक है। तो उसके अंदर बहुत सारे इनपुट होते हैं, जैसे कि रिवर्सल भी होता है, इनएलिजिबल भी इनपुट होता है। तो आपको अपने GSTR3B के अंदर ये खुद से ही आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि क्या उसके अंदर जो इनपुट आया वो एलिजिबल इनपुट है या इनएलिजिबल इनपुट है। और जो आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में क्रेडिट होगा इनपुट, वो करेक्ट वाला इनपुट क्रेडिट होना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर हो सकता है कि जो आप इनपुट क्लेम कर रहे हैं वो सेक्शन 16 सबसेक्शन 4 के अंदर टाइम बार में हो, टाइम लिमिटेशन में हो। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पिछले साल का इनपुट इस साल के एक स्पेसिफाइड पीरियड तक ले सकते हैं, सितंबर की थ्री बी तक ले सकते हैं पिछले साल का इस साल। और इस साल से CGST act में बदलाव भी कर दिया गया है और टाइम लिमिट को चेंज करके थर्टी नवंबर कर दिया गया है। तो अगली जो टाइमिंग होगी वो थर्टी नवंबर होगी। तो पिछले साल का इनपुट इस साल के लिए तो अभी सितंबर की रिटर्न जो जाएगी उसमें लेंगे और नेक्स्ट ईयर से थर्टी नवंबर की टाइम लिमिट को फॉलो करेंगे। होगा क्या, मान के चलिए कि कोई भी सप्लायर जो अपनी थ्री बी फाइल कर रहा है उसमें जो टू बी में जो इनपुट उठ के आया उसने पूरा का पूरा ले लिया, ठीक है, अपनी थ्री बी के अंदर ही पूरा क्लेम कर लिया। हो सकता है इसमें कई ऐसे इनपुट हो जो टाइम बार्ड में हो, टाइम लिमिट जिनकी ख़त्म हो गई लेकिन आपने इनपुट उसका ले लिया है, तो ऐसे इनपुट डिसअलाउ हो जाएंगे, ऐसे इनपुट को आप नहीं ले सकते, ठीक है। इसका रिवर्सल करना ज़रूरी होगा। दूसरा, इस इन, इस इनपुट में कई इनपुट ऐसे भी होते हैं जो सेक्शन सत्रह सब सेक्शन फाइव के अंदर आते हैं, जैसे ब्लॉक क्रेडिट के अंदर है। पर्सनल यूज़ के लिए आपने कोई भी गुड्स परचेज कर लिया जो कि सेक्शन सत्रह सब सेक्शन फाइव के अंदर ब्लॉक क्रेडिट में है, तो वो भी इनएलिजिबल होंगे। इस तरह के इनपुट को आप क्लेम नहीं कर सकते, उसका आपको रिवर्सल करना होगा। और अगर आपने गुड्स रिसीव नहीं किया या सप्लाई रिसीव नहीं करी है, लेकिन फिर भी आपके टू बी के अंदर वो इनपुट उठ के आ रहा है और उसका आपने क्रेडिट ले लिया, मान लीजिए किसी भी सप्लायर ने बाई मिस्टेक आपके gst नंबर पे इनपुट डाल दिया और आपने एक्चुअल में गुड्स रिसीव ही नहीं किया है और आपने कोई एक्चुअल में गुड्स सर्विसेज रिसीव ही नहीं करी है, ठीक है, तो इस तरह के इनपुट को भी आप नहीं ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि दोस्तों इस तरह के गुड्स का इनपुट अलाउ नहीं होगा अगर आपने सप्लाई रिसीव नहीं करी है तो। तो जो भी टू बी में इनपुट आ रहा है उसका आपको पहले रिकन्सिलेशन करना होगा कि रिकनसाइल करो कि क्या इनपुट जो टू बी में आया और जो आप थ्री बी में क्लेम करने जा रहे हो क्या वो करेक्ट है। कई बार होता क्या है, जब हम अकाउंटिंग करते हैं तो कई ऐसे इनपुट होते हैं एक्सपेंस क्लेम कर लेते हैं अपनी बुक्स के अंदर, जैसे बैंक चार्जेस है, बैंक चार्जेस को आपने बैंक चार्जेस में डाल दिया, उसका इनपुट क्लेम नहीं किया बुक्स के अंदर, इनपुट की बुकिंग नहीं करी बुक्स में, और आपने उस इनपुट को पोर्टल पे क्लेम कर लिया, बुक्स में तो है नहीं लेकिन आपने पोर्टल पे क्लेम कर लिया था। ऐसे में जो बुक्स का ITC होगा एज पर बुक्स और पोर्टल हो, पोर्टल पे इनपुट होगा उसमें भी डिफरेंस होगा, तो वहाँ भी आपको इन बातों का भी ध्यान रखना है कि बुक्स के अंदर जो भी आपने इनपुट बुक किया है क्या वो टू बी के अंदर आ रहा है, उसकी आपको एक प्रॉपर मैचिंग करनी होगी, तभी आप उस इनपुट को क्लेम कर पाएंगे। इन बातों का ध्यान रखना है जब भी आप gst या थ्री बी फाइल करें तो प्रॉपर और करेक्ट इन्फॉर्मेशन ही फर्निश करें। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।